Hello my dear students welcome to my channel मैं कुछ दिनों से नोटिस कर रही हूँ कि आप लोग मेरे वीडियोस देख तो लेते हैं, लेकिन सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। अब जल्दी जल्दी जाओ और मेरे चैनल को जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करो और शेयर करना भी मत भूलना।
नमस्कार छात्रों, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ आप लोग सभी अपने अपने घरों में स्वस्थ होंगे, सेफ होंगे। आज हम करेंगे लाख की चूड़ियाँ NCERT CLASS 8th वसंत भाग 3, वेरी important MCQ प्रश्न। तो चलो डियर स्टूडेंट्स शुरू करते हैं MCQ प्रश्न। चूड़ी बनाने बेचने वाले को मनिहार कहते हैं, तो उसी प्रकार काश्तकार को क्या कहते हैं? सोचो सोचो जल्दी से। खेतीहार। तमाशा दिखाने वाले को काश्तकार कहते हैं या फिर मिठाई बनाने वाले को काश्तकार कहते हैं? तो बच्चों जिनका आंसर ए है वो बिल्कुल सही है, खेतीहार को काश्तकार कहा जाता है। लोहे लगना मुहावरे का क्या अर्थ होता है? सोचो जल्दी। मुकाबला करना, रूठे हुए को मनाना या फिर बड़ी कठिनाई से काम करना होना। तो लोहे लगने का मुहावरे का अर्थ है बच्चों बड़ी कठिनाई से काम होना। मुंगेरी कपड़े धोने पीटने के काम आती है, उसी प्रकार कुम्हार मिट्टी से बर्तन बनाते समय उसे पीटने के लिए किसका प्रयोग करता है? किससे वो मिट्टी का पीटता है? थापी का या फिर लोहे की मुंगेरी का या फिर मूसल का? जल्दी बताओ जल्दी बताओ। तो जो बच्चे कह रहे हैं लोहे की मुंगेरी का, बिल्कुल गलत है। थापी का प्रयोग किया जाता है। कुम्हार जो है बर्तन बनाने के लिए, मिट्टी को थापने के लिए थापी का प्रयोग करता है। नुमा का प्रत्यय शब्द कौन सा है? जल्दी बताना जल्दी। नुमाइंदा, ढोलक नुमा या फिर नुमाइश? तो नुमा प्रत्यय, पहले तो बच्चों आपको ये पता होना चाहिए कि प्रत्यय शब्द से पहले होता है या बाद में, ठीक है। तो इसका, इसको पता करने के लिए ग्रामर जरूर पढ़ना, ठीक है। ग्रामर वाला वीडियो जरूर देख लेना। ढोलक नुमा, ढोलक नुमा शब्द का के पीछे जो है प्रत्यय लगा हुआ है नुमा।
निम्नलिखित में से तद्भव शब्द कौन सा है? अब तद्भव शब्द भी ग्रामर का है, तो ग्रामर, हिंदी का ग्रामर पढ़ना है ना, तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, मैं उसी टॉपिक पर और वीडियो बना दूंगी अगर आप चाहोगे तो। निद्रा, भिक्षा या फिर लाख। तो तद्भव शब्द कौन सा है बच्चों? लाख। लाख की चूड़ियाँ कौन बनाता था? कौन बनाता था लाख की चूड़ियाँ? मंगलू, बदलू या फिर लेखक? ये तो सभी बच्चों का आंसर सही है। बदलू जो था लाख की चूड़ियाँ बनाता था। बदलू कैसी चूड़ियाँ बनाता था? अब उसी क्वेश्चन के उल्टा के, सोने की, कांच की या फिर लाख की? तो लाख की चूड़ियाँ बनाता था। प्रश्न जो है किसी भी ढंग से पूछा जा सकता है परीक्षा में, आपको तैयार रहना है, उसको दोनों तरीकों से पढ़ना है। बदलू कौन था? मनिहार, सुनार या फिर लोहार? पहला क्वेश्चन हमने इसी के बारे में पढ़ा था। बदलू जो था वह मनिहार था। लेखक बदलू से अधिकतर कब मिलता था? कब मिलता, मिलने जाता था बदलू से? रात को, दोपहर में या फिर सवेरे? तो लेखक जो था बदलू से दोपहर में मिलने जाता था। बदलू प्रतिदिन कितनी चूड़ियाँ बना लेता था? कितनी चूड़ियाँ बना लेता था वो? दो तीन जोड़े या फिर तीन चार जोड़े या फिर चार छः जोड़े? तो बच्चों, मेरे प्रिय छात्रों, बदलू जो था वह चार छः जोड़े जो था चूड़ियाँ बना लेता था एक दिन में। बेलन पर चढ़ी चूड़ियाँ बदलू को कैसी दिखाई देती थी? मीन कैसी दिखाई देती थी उसको? किससे तुलना करता था? बेलन पर रखी हुई चूड़ियाँ थी। नववधू की कलाई पर सजी जैसे, या फिर नारी की कलाइयों जैसी, या फिर बहुत ही सुंदर, कैसी दिखाई देती थी उसको? तो बच्चों, उसको बदलू को जो था बेलन पर चढ़ी चूड़ियाँ जो थी नववधू की कलाई जैसी सजी दिखाई देती थी कि नववधू की कलाई पर सजी हुई हैं। पिता की बदली होने का लेखक पर क्या प्रभाव पड़ा? वह उदास हो गया था जब उसके पिता का बदली हुआ था, ट्रांसफ़र हुआ था, या फिर वह मामा के घर ना जा सका, या फिर वह मित्र से ना मिल सका। तो बच्चों, जब उसके पिता की, लेखक के पिता की बदली हो गई थी, ट्रांसफ़र हो गई थी, तो वह अपने मामा के घर ना जा सका था।
रज्जो कौन थी? अब रज्जो भी आया है ना, तो रज्जो कौन थी? बदलू की भतीजी थी, लेखक की बहन थी, या फिर बदलू की बेटी थी? तो रज्जो जो थी वह बदलू की बेटी थी। बदलू ने लाख की चूड़ियों का अंतिम जोड़ा कब बनाया था? लास्ट जोड़ा कब बनाया था बदलू ने लाख की चूड़ियों का? जमींदार की बेटी के विवाह पर, अपनी बेटी के विवाह पर, या फिर लेखक के मामा की बेटी के विवाह पर? तो उसने, बदलू ने अपनी लाख की चूड़ियों का जोड़ा जो था, अंतिम जोड़ा बनाया था जमींदार की बेटी के विवाह पर। तो ये थे हमारे कुछ MCQ प्रश्न लाख की चूड़ियों के। तो आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया। तो अगर पसंद आया है तो लाइक और शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। जिन्होंने सब्सक्राइब कर दिया है उनका धन्यवाद। Thanks for watching.
मेरे प्यारे बच्चों, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा then don't forget to like, share and subscribe to my channel and also press the bell icon for more updates.